हेलो दोस्तों नमस्कार, Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि क्वार्टर सेकंड अर्निंग सेशन का अभी यहाँ पर इवेंट चल रहा है, ठीक है। और इस हफ्ते तो दोस्तों लगभग 2100 कंपनी क्या कर रही है दोस्तों, अपने रिजल्ट शो करने वाली। 2100 बहुत बड़ा नंबर है दोस्तों, लगभग आप बोल सकते हो कि मार्केट की 40% कंपनी इसी हफ्ते अपना रिजल्ट शो करने वाली, ठीक है। बहुत बड़े नंबर है जो हमने संडे को अपडेट किए थे आपको। अब इसी में से एक कंपनी है दोस्तों जो इस क्वार्टर में भी काफ़ी बड़ा घाटा दिखा सकती है, ठीक है, और उसके SHARE HOLDER को सावधान हो जाना चाहिए। अब आप लोगों के माइंड में आ गया होगा कि मैं ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाला हूं जो कंपनी मार्केट में दोस्तों एक औपचारिकता के लिए ही क्या कर रही है दोस्तों, घूम रही है, फिर भी उसमें इन्वेस्टर फोकस करते हैं। तो मैं उनको ही सावधान करने जा रहा हूँ और जो उसमें इन्वेस्टमेंट करने का प्लान बना रहे हैं, ठीक है, जिनके माइंड में, जिनके मुंह पे खाली वो उसी कंपनी का नाम है, ठीक है। तो चलिए फटाफट से उस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए हमारा Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया हुआ है, जाइए फटाफट से उस चैनल को विजिट करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए वहाँ पर दोस्तों स्विंग ट्रेड का जो वीडियो है वो लाया जाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, सबसे पहले उस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन दिखाने हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको क्वार्टरली सेशन जो उसके रिजल्ट है उस पर फोकस करवाता हूं, ठीक है। तो यहां पर देखिए सितंबर 2018 में कंपनी की बहुत अच्छी कंडीशन थी, सात हज़ार छः सौ चौंसठ करोड़ की वो सेल्स कर की थी, ठीक है। दिसंबर 18 में वो सेल्स बढ़ के बहुत अच्छी हो गई, ठीक है। 19 में भी अच्छी रही थी, मार्च 19 में मतलब दोस्तों आने वाले क्वार्टर में, फिर जून में थोड़ी सी फीकी पड़ी, जून 19 में फीकी पड़ी, सितंबर 19 में काफ़ी ज़्यादा फीकी पड़ गई, दिसंबर 19 में ठीक है एक रेंज में ही देखने को मिली, ठीक है। अगर मैं ये दिसंबर से ये दिसंबर में कंपेयर करूँ तो घाटा मतलब सालाना तौर पे बढ़ चुका था, क्योंकि सेल्स नहीं होगी तो घाटा तो बढ़ेगा। मार्च 20 की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो यहां पर कंपनी का सेल्स ग्रोथ एक बार फिर से हमें बढ़ते देखने को मिला, ठीक है। और जून 20 की जहां पर पेंडेमिक आया, यहां पर दोस्तों स्थिति तो पूरे मार्केट की खराब थी, तो हम ये क्वार्टर सेशन को छोड़ देते हैं। देन उसके बाद अगर देखेंगे सितंबर 20, दिसंबर 20, ये दो क्वार्टर में तो एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी, लेकिन मार्च 21 और जून 21 यहाँ पर घाटा दोस्तों क्या हुआ, मतलब जो सेल्स ग्रोथ है वो कंटिन्यूसली गिरते चले गई। ऐसा लगा दोस्तों कि लॉकडाउन के बाद कंपनी का जो बिजनेस है ना वो पूरा बिखर गया, मतलब उन्होंने दोस्तों उसको खड़े करने की उम्मीदें ही नहीं छोड़ी। मतलब उन्होंने मतलब ये कि अगर आप देखोगे कि कंपनी का जो हर कंपनी ने क्या किया दोस्तों, कंपनी अगर नीचे गई तो उन्होंने दो गुना तेजी से अपने बिजनेस को खड़ा किया, लेकिन ऐसा नहीं लग रहा यहाँ पर कि इन्होंने कंपनी को दोस्तों दो गुना तेजी से खड़ा किया, एक गुना तेजी से भी, भी तेजी नहीं किया। सितंबर 20 का अगर रिजल्ट देखें दिसंबर का तो यहाँ पर अच्छा, लेकिन मार्च और जून में पूरी तरीके से ख़त्म हो गया इनका बिजनेस, ऐसा देखने को हमें मिला, ठीक है। अगर हम लॉस की देखें तो कंटिन्यूसली लॉस आप देखेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा कंडीशन में बढ़ते जा रहा है। पचास हज़ार करोड़ का लॉस एक सिंगल क्वार्टर में बहुत बड़ी बात हो जाती है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लॉस कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है, आप देख सकते हो। ईपीएस माइनस में जाते ही जा रहा है, ठीक है। सालाना तौर का अगर परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो मार्च 2010 में अगर आप देखेंगे कंपनी का पूरे साल भर का सेल्स था बारह हज़ार तीन सौ अंठानवे करोड़ का, ठीक है। वही सेल्स ग्रोथ दोस्तों आज कहाँ पर पहुंचा है, इकतालीस हज़ार नौ सौ बावन करोड़ पे। लेकिन उसके पहले कंपनी का और भी अच्छा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला था, ठीक है। और लॉस की अगर बात करें तो कंपनी यहाँ पर कंटिन्यूसली लॉस सालाना तौर पे निकाल रही है। मतलब अगर देखा जाए तो SHARE HOLDER बुरी तरीके से इसमें फंसे हुए हैं, वो बस अब एक उम्मीद लगा के बैठे हैं कि ये कंपनी कभी ना कभी रिकवर करेगी, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल भी उम्मीद नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है, क्योंकि ये कंपनी खुद गवर्नमेंट से हेल्प मांग रही है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको क्या देखने को मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर प्रमोटर्स बहुत बड़ा स्टेक लेके बैठे हैं, F I I, F I I धीरे धीरे करके दोस्तों स्टेक तो कम कर दिए, लेकिन वो भी अभी फंसे बैठे हैं। डी आई आई वो भी फंसे बैठे हुए हैं। फिर भी दोस्तों क्या कर रहे हैं, अगर आज का डिलीवरी पैटर्न देखोगे ना तो आप भी बोलेंगे कि दोस्तों इसमें क्यों इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों इस कंपनी के मार्केट कैप की, ठीक है, तो इस कंपनी का मार्केट कैप आप देख सकते हो, ठीक है। ये कंपनी का मार्केट कैप आपको देखने को मिलेगा उनतीस हज़ार आठ सौ पिचासी करोड़ का। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय माइनस में, बुक वैल्यू माइनस में चले गई, ठीक है। उसके साथ ही आप बावन बिक का ही बावन बिक का लो देख सकते हो। फेस वैल्यू दस रुपये पर शेयर के हिसाब से खड़ी हुई है, तो भी कंपनी का परफॉर्मेंस खत्म होते देखने को हमें मिल रहा है। अब आज का डिलीवरी पैटर्न आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए लगभग आज बाईस करोड़ बावन लाख चौरानवे हज़ार स्टॉक क्या हुआ दोस्तों आज ट्रेडिंग हुए, ठीक है, मतलब शेयर इतने ट्रेडिंग हुए। लेकिन अगर आप देखेंगे तो 21% क्वांटिटी क्या देखने को मिली अभी भी डिलीवरी उठते देखने को मिली, कितना, चार करोड़ अठहत्तर लाख क्वांटिटी आज भी डिलीवरी उठते देखने को मिल रही है। मतलब कंपनी के अंदर कुछ भी नहीं है तो भी दोस्तों SHARE HOLDER क्या कर रहे हैं, इसमें इन्वेस्टमेंट करते जा रहे हैं, ठीक है। शेयर होल्डिंग पैटर्न आपने देखा, ठीक है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूं तो आपने तो देख क्या है, तो यहां पर वो भी मैं आपको दिखाता हूं। क्या शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूं तो आप देख सकते हो प्रमोटर्स बस इतना है कि दोस्तों प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को प्लेज नहीं रखा, ये एक बहुत पॉजिटिव बात है इस कंपनी का, ठीक है। तो हो सकता है कि इन्वेस्टर अगर इन्वेस्टमेंट करने जा रहा हो तो इस चीज़ को सबसे ऊपर रख रहा हो, लेकिन कंपनी के ऊपर डेप्ट तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। अब देखिए दो दिन बाद मतलब आज 10 तारीख हो चुकी है, ठीक है, ऑलमोस्ट दिन निकल चुका है, 11 और 12, मतलब दोस्तों 12 तारीख को आपको क्वार्टर सेकंड का नंबर देखने को मिलेगा 12 नवंबर को, ठीक है। और हो सकता है कि ये कंपनी अपना लॉस और इंक्रीज कर दे, क्योंकि कंपनी का इस प्रकार से बिजनेस हमें नहीं चलते देखने को मिल रहा है। अगर मैं आपको बता दूं स्टॉक की आज के भी परफॉर्मेंस की, तो आज देखिए एक परसेंट की गिरावट के साथ दस रुपये तीस पैसे पे क्लोज हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। उसी के साथ साथ इसका रिटर्न ऑन पैटर्न आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, लास्ट पाँच दिन में मतलब ये छोटी सी तेजी आती ना तो ये काफ़ी ट्रेडर्स को अट्रैक्ट कर देती, जिससे क्या होता है दोस्तों, SHARE HOLDER क्या हो जाते हैं, एकदम बुरी तरीके से फंस जाते हैं, ठीक है। लास्ट एक महीने में देखिए गिरावट है, लास्ट पाँच दिन में दो परसेंट की तेजी दिख रही है, छः महीने में सत्ताईस परसेंट स्टॉक भागा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर स्टॉक गिरा हुआ था, यहाँ पर अगर देखिए एकदम बाईस परसेंट गिरा हुआ था, लेकिन अगर मैं इस लोअर लेवल से लगाता हूँ तो स्टॉक तिहत्तर परसेंट भाग चुका है। तो यही दोस्तों तेजी क्या करती है, SHARE HOLDER को लुभाती है। लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस इक्कीस बाईस परसेंट स्टॉक गिरा हुआ है। लास्ट पाँच साल, लास्ट पाँच साल पहले देखिए किस पोजीशन पे ट्रेड कर रही थी, ठीक है, लेकिन आज खत्म होने के कगार पे। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो अस्सी परसेंट स्टॉक गिरा हुआ है दोस्तों, कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। खैर आप लोग इसको पहले ही पहचान गए होंगे, नहीं भी पहचाने हो दोस्तों तो आप देख लीजिए, मैं बात कर रहा हूँ वोडाफोन आइडिया की, ठीक है। तो दोस्तों जिन लोगों का इसमें इन्वेस्टमेंट करने का प्लान है, ये सोच के कि ये एक पेनी स्टॉक है, इसमें हम चलिए इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, हमें लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा, तो दोस्तों इस प्रकार की गलती बिल्कुल भी मत करिएगा। क्यों? क्योंकि यह कंपनी दोस्तों जिस, जिसने इसको बनाया है, ठीक है, मेन, मेन जो लीडर है इसका, उसको नहीं दोस्तों ये प्रॉफिट दे पा रही है, तो वो आपको क्या देगी? क्योंकि आप तो साइड में जाके क्या कर रहे हैं, अपना वैल्यू बता रहे हैं कि मैंने आपने आपके बिजनेस में मैंने कुछ हिस्सा खरीदा है आपके पीछे, ठीक है। ये तो दोस्तों बिल्कुल भी दोस्तों इस कंपनी पे फोकस मत करिएगा, क्योंकि जिस प्रकार से आज भी साढ़े इक्कीस परसेंट डिलीवरी पैटर्न उठा है, वो किस बेस पे उठा है ये बिल्कुल भी नहीं पता है, ठीक है। आज आप इसकी बात कर लो, आरकॉम की बात कर लो, डीएचएफएल की बात कर लो, जेट एयरवेज की बात कर लो, या चाहे आप यस बैंक की बात कर लो, इनकी कंडीशन ख़त्म हो चुकी है, लेकिन आज इनका डिलीवरी पैटर्न देखोगे ना तो वो बढ़ते जा रहा है। किस उद्देश्य से बढ़ते जा रहा है ये बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। तो जो प्लान कर रहा था वोडाफोन आइडिया में इन्वेस्टमेंट करने का, वो अब यहाँ से क्या कर दे, इग्नोर कर दे, क्योंकि दोस्तों इनकी कंडीशन तो गवर्नमेंट ने अभी थोड़ी सी संभाल दी है कि आने वाले चार साल तक ये जो इनका ए जी आर ड्यू है वो नहीं लेंगे, तो चार साल में कंपनी मार्केट में अगर सर्वाइवल कर जाती है, वैल्यूएशन बढ़ जाता है, कुछ थोड़ा बहुत प्रॉफिट अगर इंक्रीज हो जाता है जिससे वो ए जी आर दे सके, ठीक है। अगर नहीं तो दोस्तों चार साल बाद तो पूरी तरीके से कंपनी ख़त्म हो ही जाएगी। तो जिसके लिए जितना दूर हो दोस्तों उतना इस कंपनी से दूर रहिएगा, ठीक है। तो आप लोगों को पूरा क्लियर यहाँ पर कर दिया है मैंने। तो दोस्तों ये आपको अपडेट पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इसी प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।